आज हम बताने वाले हैं कि एक सेटिंग करने से कैसे आपका व्यू सब्सक्राइबर बढ़ जाएगा 100% अब उसके लिए यह आपका वीडियो उन लोगों के लिए अच्छा है जो लोग फोड़ा डेवलपिंग का काम करते हैं और स्टी एमल की कोडिंग जानते हैं तो प्लीज वीवर्स जो आप कंप्यूटर वीवर्स हैं वो भी इसको जरूर देखें कुछ सेटिंग ऐसी है जो अंदर से इंटरनली आप जब करते हैं तो आपका वीडियो जादा रहन करेगा और जादा लोग इसको देख पाएंगे यूटूब पर ना कि सोशल मीडिया प प्लीन यूद्या आजाता तो आपका एक्सटरनल उल भीउ बढ़ जाता है तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे विशत के लिए हम लोग यूटूब पर जाएंगे कोई बी एककशन बिट्द में जाएंगे यहां पर नीचे एक option आता है आप और नीचे जब जाईएगा तो more view में आपका एक option आता है embedding का यह हमने पहले भी बताया था कैसे allow करें embedding की यहां पर जब आप click करिएगा learn more करिएगा तो YouTube पर आपको embedding के सारे हून बताएगा यह कई बार होगया तो जब उसको आप खोलिएगा embedding rule को तो उसमें सारे rules वो आपको बताएगा तो उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो तोड़ा programming जानते हैं लेकिन आप इसको set कर सकते हैं कहां set कर सकते हैं simple किसी भी वीडियो में गया उसको run किया वहां पर embedding on कर चुके हैं हम यहां डीटेल वाले में अब आप वहां पर गए यहां पर देखें हमने वीडियो जान बूच के म्यूट कर रखा है यहां पर वीडियो में जब आप शेयर करते हैं यहां दीजे जब आप शेयर करते हैं वीडियो को अगर आपको यहां पर आपके लिए कोड बना देगा आप यहां पर इसको शेयर करें अब जब आपने शेयर किया तो देखें आपका option आया जो रोज आप करते हैं कि social media पर करेगा email पर करेगा और create post करेगा तो यहां पर देखें आपके पास channel का id with link आ रहा है जिसको यहां सब copy कर सकते हैं और यहां पर embedding option आ रहा है जिसमें आपके आप अपने आप code लिख जाता है तो इस code को हमने पहले भी बताया था लेकिन इसको website पर social media पर कैसे implement करते हैं यह code आपको लिखना नहीं पड़ेगा सिर्फ यहां से आप copy कर लिजेगा तो यह code आपके लिए copy हो जाएगा तो 48 seconds अपने आप दिखा रहा है यहां देखे 48 seconds आ रहा है क्यों क्योंकि यहां पर इतनी देर वीडियो चल चुका है तो यहां पर embedding में जब आप जाएगा start position क्लिक करियेगा तो इसके लावा और भी setting आईगी slow player control आपका आता ही है और enable privacy enhance mode अगर इसको कर दीजगा तो आपकी privacy enhance हो जाएगी और यहां पर developer sample भी है तो यहां जाकर के आप developer में अगर आप developer है तो उनका फाइदा है वो लोग अपने को enroll कर सकते हैं प्रोफाइल जोगा वो develop हो जाएगा और API reference ही आपको मिल जाएगा API भी सीख पाईएगा अभी हम simple वाला करते हैं यहां पर गये copy किया copy करके start position को click कर दिया यहां से copy किया और वापस गये facebook पर facebook पर हमने यह देखिया यह वही code यहां पर जब अपने post में paste किया तो यह video का यह link आ गया और इसका thumbnail आ गया अब यहां से जब क्लिक करेंगे इसको तो यह देखिये सीधे YouTube पर पुलेगा यह देखिये redirect हो जाएगा Facebook से YouTube पर अभी आपके सामने होगा आप देखिये यह देखिये YouTube पर चला गया तो क्या होगा आपका वीडियो सीधे YouTube पर खुलेगा ना कि Facebook पर और फूल स्क्रीन मोड दे रखका है तो फूल स्क्रीन मोड में वह रण हो जाएगा यहां से देखिये सारा कुछ वैसे ही है यहां से सेटिंग करना है यहां से आप कर पाईएगा और वाच अगर आप वीडियो का सांड आउन कर दीजेगा तो वीडियो रन हो जाएगा तो इस तरह से आपका यह Facebook में एंबेड हो जाएगा YouTube पर रन होने के लिए अब देखिए पहले जो हमने किया था उसमें केवल लिंक दिया था आप लोग को दिखाने के लिए हमने दूनों तरह का किया है अब जो पहला बाला लिंक करेंगे तो यह देखिए Facebook पर ही रन हो जाएगा यूर गोइंग टू लिंक आउटसाइड अज सेम इसका आमने सेट कर रखा है तो फॉलो लिंक करेंगे Are you sure you want to follow this link? आउटसाइड Facebook क्योंकि इसमें सेट कर रखा है इसलिए यह भी Facebook पर जा रहा है तो हम लोग दूसरा को यह रन करते हैं एल इसको देख लीजए तो इस तरह से यह रन हो क्योंकि हम लोग ने embedding on कर रखा था तो यह यहाँ पर रन हो गया अब हम लोग यहाँ चलते हैं और य इंबेडिंग आफ करके करते हैं अलाओ इंबेडिंग को अटा वेते हैं अब इसको सेव किया और इसको सेव किया कि अब अब आप इसको कि रन करिए जब यह रन होगा और आप इसको शेयर करिए ना कुछन confusion कुछा कि अब गाने स्वेट आर गया कुछा क्या तो फेस्बुक पर हम लोग शेयर करते हैं इसको देखें यहां पर उसने बोल दिया जब आप यहां शेयर करिएंगे तो एंबेड़ेड नहीं दिया है तो यूजर ओप्टेड आउंट ओप प्लेटफर्म तो आपका वो पेस्बुक पे रन नहीं होगा क्योंकि हमने एंबेड़िंग फेसलिटी नहीं दे रखते हैं तो इसलिए जब भी वीडियो को आप बनाएए तो यहां पर एंबेड़िंग फेसलिटी को आउन कर दीजिए जो हम आपको समझाना चाहरे तो आपको दिखाया तो यहां पर हमेशा अलाव एंबेड़िंग करिए और इसको सेव कर दीजिए तो जब एंबेड़िंग आप करिए तो वीडियो जो है आपका फेस्बुक पे ही रन होगा ना की यूटूब पे ही ना की फेस्बुक पर तो यह फीचर बहुत जरूरी है लेकिन इस फीचर को और डिटेल में समझने के लिए हमें यूटूब पे जाकर कि उसकी और फेसलिटी को समझना पड़ेगा तो उसके लिए यहां पर एंबेड़िंग फीचर में जाएंगे हम यहां पर देखिए आप टर्न आन प्राइव के यहां पर प्लेव गा सकते ने एंगरिप्टेड मीडिया लगा सकते हैं तो पुलिए उसके बाद अबेड़िंग अबड़ियो प्लेव ऑटो मेटिक कर सकते हैं आपको एंपरसेंट ऊंटो प्लेवान लगाना पड़ेगा तो इससे आपका वीडियो जोगा उसके आया कि इसमें आप embedded video at certain time जो हमने वहां पर आपको दिखाया था start second इसने 90 second दे जिए तो 90 second मतलब 1 minute 30 second बाद जो start होगा फिर next आया caption लगा सकते हैं, caption लगाने के लिए आपको यहां पर cc language preference equals to fr 1% cc load policy equals to 1 देंगे तो इसमें क्या करेगा, fr जो है it's referred to the french language, french language में आपका cc आने लगेगा by default अब हम चलते languages के code देखने, तो यहां पर जब आप जाते हैं, तो यह देखिए हिंदी का आपको मिल जाएगा, नीचे जाएगे आपको हिंदी का code मिलेगा यह देखिए हिंदी का हिंदी का हि जब लगाएगा तो आपका code हिंदी में by default आने लगेगा, यहां से जाकर आप code दूने सकते हैं, किसी के language का, अब अगर आपको embedding नहीं करनी हैं, तो वह भी आपको उमने करके दिखाई दीती की YouTube studio में जाएगे, content में जाएगे, detail में जाएगे, show more में जाएगे, और embedding को uncheck करके save कर दोगी, तो आपकी embedding बंद हो जाएगे, इसी तरह से हम किसी और दिन आपको share clip के rules बताएगे, कि कब आप clips ले सकते हैं और कब नहीं ले सकते हैं, क्यों copyright आजाएगा उस clip को लेने में, तो इसके लिए दूसरा वीडियो बनाएगे, जिसको आपको बता देंगे, और आप वीडियो और चैनल तो share करते हैं, तो अगर जब share करते हैं, तो embedding लगाती देगा, तो आपका YouTube पे खुलेगा, और नहीं लगाएगा, तो YouTube पे नहीं खुलेगा, अब यहाँ से गैसे हम लोग गए, YouTube चैनल पे, जब आए, तो यहाँ से आपको share option मिलेगा, यह आया, आपका यह देखी, आ रहा है, अब इसको, आपको copy करके आप share करते हैं, किसी को भी लेगा, और यहाँ से आप अपना सब काम करते हैं, यह देखें, यहाँ सोशल मीडिया पे आप share कर सकते हैं सब जगा, यह सब तो आपका वो आ रहा कि कौन लोग देख रहा है, यह आ रहा है, शेयर करेंगे आप जब, copy link करेंगे, send to your device करेंगे, QR code ले सकते हैं, कास कर सकते हैं, save page कर सकते हैं, कहां कहां भे सकते हैं, यह सारे आपके option दे रहा है, तो यहाँ से copy link करके आप, क्योंकि already embedded बना रखा है, तो यह आपका शेयर हो जाएगा, यह customized channel पे भी जाके आप शेयर कर सकते हैं, तो इस तरह से हम लोग अपने video और link को share कर सकते हैं, so this is all today viewer, if you like this information, इससे आपका view भी बढ़ेगा और आपका subscriber भी बढ़ेगा, क्योंकि direct लोग channel पे जाकर के आपका या YouTube पे जाकर के subscribe करेंगे, और real subscriber बढ़ेगा, क्योंकि YouTube पे जाकर subscribe करेंगे, तो आपका unique view भी बढ़ेगा, और आपका YouTube का view जादा बढ़ जाएगा, जिससे कि आपको monetization में problem नहीं होगी, क्योंकि हम लोग अपने चैनल के वीडियो ओपो और चैनल के लिंक को ऐसी जगह redirect कर रहे हैं, जहां जिससे वो YouTube पे ही फुले, तो थैंक यू विगा, इस आपका इस इंपरमिशन, प्लीज शेर और सब्सक्राइब मैं चैनल, रतन अगरवाल IT Informer, फोलो मैं और सब्सक्राइब में जोइन में चैनल कर रहे हैं, थैंक यू